पुरानी रंजीश के चलते बाइक सवार बदमाश ने एक युवक को दिन दहाडे गोली मारती। गोली लगने से युवक घायल हो गया, घायल अवस्था में उसे अस्पताल में भरती कराया गया। घड़ना को अंजाम देने के बाद बदमाश फरार हो गया। पुलिस ने CCTV पुटेश के आधार पर बदमाश को तलाश कर गिरफतार कर लिया है। पाजी नामा नहीं करेंगे तो वो हमें मार देगा। उसके बाद उसने कोली चला दी। जिससे मेरा भाई घायल हो गया। वही घटना की जानकारी मिलते ही एडिशनल SP अस्पताल पहुँचे और युवक के स्वास्ते की जानकारी लीड। एडिशनल SP ने कहा कि आरूपी को गिरफतार कर लिया गया है उससे पूछताच की जा रही है। हम लोग बस टेंट से टीवी करमोड लेने गए थे वहां से लौट रहे थे जैसे हम लोग बुंदिल खंड गेरेज के आगे जो पंजाब नहीं के वहां पर आते हमां विरोधी है जो नील उतवारी वह अपने भाई के साथ जा रहा था तो उसने हम लोगों को यासी देखा कि कुछ दिर पहले इंफोर्मिशन हमारे पास आई थी कि पंजाम नेशनल बैंक जो पठापूर रोड में है वहां किसवे फायर किया गया है इमेडिट हमारे थानाप्रवारी कोतवाली अरुल दांगी अपने टीम के साथ पहुँचे और इसको लाके हस्पिटलाइज करा ह कंडिशन अभी स्टेबल है उसके स्टेटमेंट लिया जा रहा है प्रामय फिसी जानकारी में आया है कि नीलू त्रिपाठी ने साथ फायर किया हम पे उनका भी अभी रच्छा में लिया गया है और आगे इसमें जाज की जाए रहा है मध्यप्रदेश की महिलाओं के आर्थिक सशक्ति करण के उद्धिश से समवेधन शिल मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चौहान द्वारा मुख्यमंत्री लारली बहना योजना का उपहार सभी पात्र महिलाओं को दिया गया है इसके तहद उन्हें प्रतिमाह एक हजार रुपए दिये जाएंगे ये राशी सीधे उनके बैंक खातों में पहुँचाई जाएगे योजना की प्रत्रिया बेहसरल और निशुल को है योजना से जुड़ने के लिए बहनों को कहीं भटकने की आवश्यक्ता भी नहीं है योजना से जुड़ी अधिक जानकारी हेलप लाइन नंबर 0752700800 एवं वेबसाइट cmlarlybihna.mp.gov.in पर ब्राप्त की जा सकती है वो खबरें जो आपके काम की है वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है हर आम और खास से चुड़े मसले हर मसले का सटीक बिश्लेश हम करते हैं सट्यका अनवेशा तखल निउस आपके हक्त में आप देख रहे हैं तखल निउस